वोट बैंक और ओबीसी, महिलाओं में भी ओबीसी, नीरजा जी ने हालांकि बड़े विस्तार से समझाया, लेकिन जब ये इतनी क्लियर स्थिति है तो देश के गृह मंत्री संसद में ये क्यों कह देते हैं कि भाई देख लेंगे? वो स्पष्ट करें अपनी स्थिति को। देख लेना यानी कि एक और भ्रम में डाल देना,
देखिए, बहुत बहुत विस्तार से नीरजा जी ने बता दिया कि कोई महिलाओं के खिलाफ सारा पुरुष वर्ग लगा है जो नेतृत्व करता है पार्टियों का, वैसा हो चाहे नहीं हो, लेकिन भयाक्रांत है। कौन सी महिला को कौन सी सीट मिल जाएगी, किसकी सीट चली जाएगी। नहीं तो 2010 की बात कर रही हूं, उसके पहले भी हो सकता था। आप न्यूक्लियर डील पे 2008 में अपनी सरकार को दांव पे लगा दे सकते हैं, आप महिला आरक्षण के लिए नहीं कर सकते।
कॉम्प्रोमाइज।
मैं तीन दिन से लगातार यह कह रहा हूं कि कोई पार्टी अंदर से इस महिला आरक्षण बिल के पक्ष में नहीं है। और ठीक कहा नीरजा जी ने, चूंकि यह पेनेट्रेट करके अब ग्रामीण स्तर तक, ग्रामीण अंचल तक पहुंच गया है कि महिलाएं थोड़ी इंपावर हो गई हैं, वो पॉलिटिकल प्रोसेस में आ गई हैं, वो एक बड़ा वोट बैंक हो गई है, वर्ग हो गई है, वो किसी न किसी की समर्थक हो गई है। बिहार में वो नीतीश कुमार की समर्थक थी, शायद अभी भी हैं। पैन इंडिया स्तर पे देखा जाए तो लोग कहते हैं कि वो narendra modi की समर्थक हो गई हैं। लेकिन मैं अगर कहता हूं कि कोई अगर नहीं चाहता तो कैसे? एक का एग्जाम्पल तो बड़ा कॉमन है, सबने दिया, नीरजा जी ने भी दिया कि शरद जी ने कह दिया था संसद में कि अगर ऐसा हुआ तो परकटी महिलाएं आ जाएंगी। भाई ग्रामीण स्तर पे जो महिलाएं हैं उनका प्रतिनिधित्व कौन करेगा? बहुत वायरल हो रहा है योगी आदित्यनाथ जी का बयान। क्या कहा था उन्होंने 2010 में, पढ़ के सुना देता हूं, शायद आ, काम आएगा अनिला जी के, देखा भी होगा उन्होंने, सेलेक्टिवली छोड़ दिया। उन्होंने कहा था कि इस विधेयक को कतई स्वीकार नहीं किया जा सकता, इस विधेयक को कतई स्वीकार नहीं किया जा सकता, और इसलिए हम लोगों ने कह दिया है कि पार्टी पहले अपने स्तर पर चर्चा करे, संसद में चर्चा होने से पहले पार्टियां अपने स्तर पर देखें। पार्टी में अलग लो, आंतरिक लोकतंत्र है जो प्रतिनिधियों की बातों को सुना जाए, उनके तथ्यों पे गौर किया जाए। आज जैसे ही ये बिल पास हुआ होगा, हाँ।
और यही बात
मुझे लगता है कि योगी आदित्यनाथ जी का बयान आएगा, हाँ। उसके पहले भी आ चुका है, लेकिन पास होने पे सारे मुख्यमंत्रियों का आएगा, योगी आदित्यनाथ जी का भी आएगा।
कि बहुत अच्छा हुआ है, हाँ, हाँ।
तो जी बिल्कुल, लेकिन मैं ये बार बार कहना चाहता हूं कि कोई अंदर से ये चाहता नहीं कि महिला आरक्षण हो जाए, और उसमें जो ये ओबीसी का पेच फंसाया गया है ये 2024 को देखते हुए किया गया है।
हम्म
जिस तरीके से पुश किया है आज rahul gandhi ने, उन्होंने एक एजेंडा सेट करने की कोशिश की है कि ओबीसी को सेंटर में रखा जाए। उन्होंने ब्यूरोक्रेसी की बात की, उन्होंने सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में कितने प्रोफेसर कितने असिस्टेंट प्रोफेसर हैं इसकी तरफ छुआ।
हाँ,
तो ये तमाम चीजें इस तरफ इशारा कर रही हैं कि ओबीसी और जातीय जनगणना, जातीय जनगणना मतलब ओबीसी, फिर आप आरक्षण पे चले जाइए, फिर वो इंदिरा साहनी केस को 50% का जो कैप है उसको बढ़ाइए, मतलब आप आउट ऑफ वे जाके ओबीसी पुश जो होता है अपनी राजनीति में वो करिए, क्योंकि दो सौ, दो हज़ार चौबीस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ।
तो उससे देखते हुए एक
ठीक है, एक सेकंड सुकेश, मैं रोक रही हूं आपको क्योंकि बहुत ऐतिहासिक पल जिसको तमाम सत्ता पक्ष के लोग कह रहे हैं कि lok sabha में नारी शक्ति वंदन अधिनियम की तरफ एक और कदम हम बढ़ गए हैं और जो बिल है वो पास हो गया है। विरोध में मात्र दो वोट रहे हैं और समर्थन में चार सौ चौवन वोट पड़े हैं और यह तय था। और सबसे बड़ी बात यह कि bjp के 303 सांसद हैं, एनडीए के मिला लें तो 333 हो जाते हैं, यानी कि विपक्षी पार्टियां जो ओबीसी को लेकर विरोध कर रही हैं उन्होंने भी समर्थन में वोट डाला है। खैर,
और, और जोड़ देता हूं, one eighty one is to one, जब 2010 में पास हुआ था तो एक वोट rajya sabha में खिलाफ पड़ा था, 181 पक्ष में पड़ा था।
समर्थन में पड़ा था, लेकिन वही ओबीसी का जो पेच है। अनिला जी।